सरपंच के फैसले के बाद नवविवाहिता को मिला इक्कीस हजार रूपये। रामपुर में रविवार को जनता दरबार एक मामले का हुआ निष्पादन। खगड़िया गोगरी प्रखंड के ग्राम कचहरी रामपुर में रविवार को फिर इमरजेंसी जनता दरबार का आयोजन किया गया, जिसकी अध्यक्षता सरपंच नूर आलम ने की। ग्राम कचहरी जनता दरबार में एक गंभीर मामले का निष्पादन किया। बताते चलें कि शनिवार को बेगूसराय जिले के मुफस्सिल थाना क्षेत्र के रचियाई धोबिया टोल निवासी रामपुर निवासी हकरू रजक के पुत्र नीरज रजक, चंदा देवी व हकरू रजक के विरुद्ध दो वर्ष शादी होने के बावजूद भी पति व ससुर सास द्वारा अभद्र व्यवहार, मारपीट, जान से मारने से संबंधित शिकायत दर्ज कराई है, जिन्हें सरपंच नूर आलम ने गंभीरता से लेते हुए तुरंत कार्रवाई करते हुए आपसी सहमति से लड़की को रखने का निर्देश दिए। लेकिन लड़की पक्ष के पिता सुनील रजक ने अपनी पुत्री अंजुम देवी को ससुराल बसाने में असमर्थ हुए, जिसके बाद नवविवाहिता के बयान के आधार पर आपसी सहमति से शादी में दिए गए उपहार स्वरूप नगदी इक्कीस हजार रुपये के साथ एक एस्पेंडर बाइक को वापस कर रिश्ता को विच्छेद कर दिया। इसको लेकर पंचगढ़ भी काफी दुखी हुए। बहरहाल जब दोनों पक्ष राजी हुए तो इसमें पंच क्या कर सकते हैं। वहीं सरपंच नूर आलम ने बताया कि दोनों पक्ष के आग्रह पर यह मामले की सुनवाई की गई, जिसके बाद पक्षों की सहमति पर उपहार में दिए गए सामान को वापस कराया। इस बैठक में न्यायमित्र प्रेमलता कुमारी, न्यायमित्र सोना प्रियंका, उपसरपंच आसमा खातून, उपसरपंच प्रतिनिधि गसीरुद्दीन, वार्ड सदस्य अनिल पंडित, अंसार आलम, हृदयेश कुमार सहित कई लोग मौजूद थे।